सर्दियों में धूप में बैठकर खट्टे मीठे माल्टे खाना किसको पसंद नहीं है। इस वीडियो में हम बात करेंगे orange यानी माल्टे के Health Benefits और रेमेडीज़ के बारे में। इस वीडियो में सिर्फ हम माल्टे की बात करेंगे। kinno, मौसमी, फ्रूटर, औरंगी और दूसरे ऐसे फल जो माल्टे की फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं उनके लिए हम एक सेपरेट वीडियो अपलोड करेंगे, लेकिन इस वीडियो में सिर्फ माल्टे के Health Benefits की बात होगी। आप देख रहे हैं Hakim Ali health and beauty tips. तो आइए बात करते हैं माल्टे की। माल्टे की माल्टे में क्या क्या न्यूट्रिशन होती है उसकी बात करें तो आपके सामने एक न्यूट्रिशनल ब्रेकडाउन मैंने किया है माल्टे का, जिसमें मैंने विटामिन्स एक चार्ट में दिए हैं और मिनरल्स एक चार्ट में दिए हैं। आप देख सकते हैं माल्टा उन सब विटामिन्स और मिनरल से भरपूर है जिसकी हमें एक दिन में ज़रूरत होती है। इसमें विटामिन सी पाया जाता है भरपूर मिकदार में, इसमें फाइबर होता है, इसमें विटामिन बी वन है, इसमें पोटेशियम है, इसमें कॉपर है, इसमें कैल्शियम है। दोस्तों इसमें वो सब चीज़ें हैं जिसकी एक सेहतमंद जिस्म को ज़रूरत होती है सेहतमंद रहने के लिए। आपको मैं एक एक चीज़ पढ़ के नहीं बताऊंगा क्योंकि आपके सामने चार्ट आ रहा है और इसमें आप वीडियो पॉज करके भी कम्प्लीटली इसको पढ़ सकते हैं। इसमें कंप्लीट ब्रेकडाउन दिया गया है। दोस्तों अगर हम बात करें एक मीडियम orange की, एक मीडियम एक दरमियाने साइज़ के माल्टे की, तो वो तकरीबन आप उसको कह सकती हो कह सकते हो कि एक सौ तीस ग्राम का जो एक माल्ट है उसमें तकरीबन जस्ट होती हैं सिक्सटी टू कैलोरीज, यानी बहुत कैलोरीज के हिसाब से इसमें एक माल्टे में बहुत कम कैलोरीज होती हैं, इसलिए बहुत ही हेल्दी है। वो लोग जो डाइटिंग कर रहे हैं अगर वो माल्टे के इस्तेमाल करते हैं तो वो अपनी ना सिर्फ अपनी उनको जो उनकी डेली की ग़िज़ाई ज़रूरियात हैं वो पूरी हो जाएंगी और वो भी बहुत कम कैलोरीज के साथ। दोस्तों orange के इतने Health Benefits हैं, इतने फ़ायदे हैं कि बताए नहीं जा सकते। तो चलें शुरू करते हैं कि इस ये आपके लिए orange के क्या क्या Health Benefits हो सकते हैं। माल्टा हमें कैंसर से बचा सकता है। जैसा कि आपको पता है माल्टा विटामिन सी से भरपूर होता है जो कि एक बहुत ताकतवर कुदरती एंटीऑक्सीडेंट है। एंटीऑक्सीडेंट्स हमारे जिस्म को फ्री रेडिकल से होने वाले नुकसानात से महफूज रखते हैं। फ्री रेडिकल जो एक कैंसर की मेन वजूहात में से है। तो दोस्तों आप माल्टे का इस डेली इस्तेमाल खाएं, ये आपको कैंसर से महफूज रखने में मददगार साबित हो सकता है। मेरी एक बात याद रखिएगा, अगर आपका दिल ताकतवर है तो आप ज़िंदगी में कोई भी चीज़ आपके लिए मुश्किल नहीं होगी। किसी भी बीमारी से लड़ना मुश्किल नहीं है, कोई फिज़िकल एक्टिविटी मुश्किल नहीं है, कुछ भी ज़िंदगी में मुश्किल नहीं है अगर आपका दिल सेहतमंद है। लेकिन अगर आपका दिल वीक है तो आसान से आसान काम आपके लिए पहाड़ जैसा हो जाएगा। माल्टे में पोटेशियम, विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट खसूसियात होती हैं। ये सब एक हेल्थी हार्ट के लिए बहुत ज़रूरी हैं।
पोटेशियम की ज़्यादा इंटेक सोडियम की इंटेक को कम कर देता है, जो कि एक सेहतमंद दिल के लिए बहुत ज़रूरी है। एक स्टडी से पता चला है जो लोग चार हज़ार सत्तर M G milligram potassium daily क्या कंज्यूम करते हैं उनमें हार्ट अटैक होने की शरह पचास फीसद कम होती है उन लोगों से जो इस मिकदार में पोटेशियम को कंज्यूम नहीं करते। माल्टे में काफ़ी मिकदार में फाइबर होता है और स्टडी से पता चला है फाइबर डायबिटीज़ कंट्रोल करने में बहुत मददगार साबित होता है। टाइप वन डायबिटीज़ के मरीज़ जो हाई फाइबर कंज्यूम करते हैं उनके ब्लड में ग्लूकोज लेवल कम रहता है और टाइप टू डायबिटीज़ के मरीज़ जो हाई फाइबर कंज्यूम करते हैं उनके ब्लड में ग्लूकोज का लेवल इम्प्रूव होता है। तो दोस्तों, माल्टे खाएं अगर आपको शुगर का मर्ज़ है। माल्टे आपके शुगर को कंट्रोल में रखने में मददगार हैं। माल्टा विटामिन सी से भरपूर होता है जो कि एक कुदरती एंटीऑक्सीडेंट है, इसलिए ये माल्टे आ खाने से आपकी स्किन बहुत अच्छी रहती है। मैं ये कह सकता हूँ कि माल्टे से अच्छा और कोई फल नहीं है स्किन की हेल्थ और स्किन को यंग और ग्लोइंग रखने के लिए। विटामिन सी से आपकी स्किन फ्रेश और यंग रहती है। विटामिन सी आपकी स्किन पे रिंकल नहीं आने देता और एंटीऑक्सीडेंट होने की वजह से वो आपकी स्किन को यंग रखता है। माल्टे, एक चीज़ याद रखें माल्टे के बारे में, माल्टे को कभी ऑफ सीज़न नहीं खाना चाहिए, माल्टा हमेशा सीज़न में खाएं। दोस्तों, जैसा कि मैं हर वीडियो में बताता हूं कि हर वो चीज़ जो बहुत फ़ायदेमंद है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा नुकसान भी पहुंचा सकती है अगर उसको बहुत ज़्यादा मिकदार में या गलत तरीके से इस्तेमाल किया जाए। यही बात माल्टों के साथ है। माल्टा, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले वीडियो में आपको बताया कि इसमें बहुत ज़्यादा पोटेशियम होता है और जो सेहत के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा मिकदार में माल्टे खाए जाएं तो आपके खून में पोटेशियम की मिकदार बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और अगर आपके गुर्दे सेहतमंद नहीं हैं तो वो आपके खून से पोटेशियम को प्योरीफाई नहीं कर पाएंगे, जो कि बहुत, अगर आपके खून में बहुत देर तक पोटेशियम का मिकदार लेवल हाई रहता है तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्थ प्रॉब्लम्स पैदा कर सकता है। जैसा कि मैंने पहले भी बताया, माल्टा विटामिन सी से भरपूर है और विटामिन सी आपके इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है, इसलिए माल्टे खाने से आप बीमारियों से महफूज रह सकते हैं। दोस्तों, आंखें एक खुदा की नेमत है और जैसा कि आप जानते हैं कि जो जो हमारी उम्र बढ़ती है हमारी आंखें कमज़ोर होती हैं। दोस्तों, ऑरेंजेस यानी माल्टे विटामिन ए, विटामिन सी और पोटेशियम से भरपूर हैं, जो कि आंखों के लिए बेहद ज़रूरी और मुफीद हैं। इसलिए माल्टे आपकी आई साइट को भी बिल्कुल फिट और एक्यूरेट रखते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि विटामिन सी का अच्छा खासा कंटेंट होता है ऑरेंजेस में यानी माल्टों में। विटामिन सी जो कि ज़रूरी है कोलेजन की मिकदार को बरकरार रखने में हमारे जिस्म में। अगर विटामिन सी नहीं होगा तो हमारे जिस्म में कोलेजन पैदा नहीं होगा। कोलेजन जो हेल्दी रखता है हमारे सर के टिश्यूज़ को, जिसकी और कोलेजन की गैर मौजूदगी में हमारे सर के टिश्यूज़ हेल्दी नहीं रहते और हमारे सर पे धब्बे आने लग जाते हैं, यानी हमारे सर पे पैचेस पड़ने लग जाते हैं, कहीं बाल हैं कहीं नहीं है, यानी बीच बीच में गंजापन आने लग जाता है जो कि बहुत बुरा लगता है। तो दोस्तों, अगर आप अपनी सर की स्किन को हेल्दी रखना चाहते हैं और गंजे नहीं होना चाहते तो माल्टे खाएं, माल्टे आपको गंजा नहीं होने देंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके।